नमस्कार जनभावना टाइम्स में आपका स्वागत है मैं हूं गारगी ठग सुकेश चंडरशेखर के खिलाफ मनी लॉंडरिंग मामले में चल रही जाज के बीच टेलिविजन अभीनेतरी निकी तंबोली और चाहत खना का नाम भी अब सामने आया है प्रवरतन निदेशले के आरोब के अनुसार निकी को 3.5 लाक रुपए और एक गुच्ची का बैग दिया गया था तो वहीं एक्टरेस नोरा फटई को इसी मामले को लेकर एक बार फिर दिल्ली पुलिस की आर्थिक अपराजशाका के सामने पेश किया गया था एक रिपोर्ट के मताबक निकीता तंबोली, चाहत खन्ना, सोफिया सिंग और अरुशा पाटिल की मुलाकात सुकेश से तब हुई जब वो जेल में थे ये सबी अपने सहीयोगी पिंकी इरानी के जरिये उनसे मिलने दिल्ली के इतिहार जिल पहुचे थे प्रवर्तन निजशेले के चार शीट में कहा गया है कि अपरिल 2018 में पहली मुलाकात के दौरान आरुपी पिंकी इरानी को सुकेश चंडर शेकर से 10 लाग की नगत राशी मिली जिसमें से उसने रुपए की नगत राशी दी निकिता तंबोली को 1.5 लाक रुपए दूसरी पार अपनी पहली मुलाकात के दो से तीन सब्ता के बाद वो अकेले सुकेश चंडर शेकर से मिलने गई जहां उसे आरुपी सुकेश चंडर शेकर ने 2 लाक और एक गुच्ची का बैक दिया दिल्ली पुलिस E.O.W. के अधिकारियों ने इसी मामले में अभिनेतरी जैकलीन फननडीस को तलब करने से ठीक एक दिन बाद नोरा से पूछताच के लिए वहां बुलबाया और उनसे कई सवाल किये गए E.D. के मताबिक नोरा और जैकलीन दोनों को सुकेश से कारे और महेंगे तौफे मिले हैं करनाटक के बैंगलूर के मूल निवासी सुकेश बरतमान में दिल्ली के जेल में बंद है और उसके खिलाफ दस से अधिक अपरादिक मामले दर्ज है जब वो रोहीनी जेल में बन था तब उस पर दो सो करोर रुपए का जवरन वसूली रैकेट चलाने का आरोप लगाया गया था इस मामले में जितनी चानबीन चल रही है उतने ही लोगों के नाम सामने आते जा रहे हैं अब तो ऐसा लग रहा है कि आगे वॉलीबूट के और भी अभीनेत्रियों के नाम सामने आ सकते हैं बाकी खबरों के लिए आप हमारे वेबसाइट www.thejbt.com को लॉग इन कर सकते हैं इश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए देखते रहे जन्भावना टाइम्स नमसकार